नमस्कार। अर्जुन के पेड़ की छाल के जीवन में, हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है। ठंड के समय में सभी को अर्जुन के पेड़ की छाल का पाउडर पीना चाहिए। इसे पीने से जीवन में कभी भी हार्ट अटैक नहीं आता। रक्त की अम्लता को, को कम करने में अर्जुन के छाल का बहुत ही महत्व है। ठंड के समय में नवंबर, दिसंबर, जनवरी सभी को अर्जुन के छाल के पाउडर का काढ़ा पीना चाहिए। इसे पीने से ज़िंदगी में कभी भी हार्ट अटैक नहीं आता और लकवा नहीं मारता, पैरालिसिस नहीं मारता। इसे पीने के लिए हमें एक गिलास पानी में आधा चम्मच अर्जुन के छाल का पाउडर डालना है और इसे उबालना है। उबालते उबालते जब आधा रह जाए तो इसे सुबह खाली पेट में हमें हल्का गर्म गर्म पीना है। और दूसरे तरीके में एक और तरीका उपयोग करने के लिए एक गिलास दूध में आधा चम्मच कुनकुना दूध में आधा चम्मच अर्जुन छाल का पाउडर डाल दीजिए और हल्का सा सौंठ डाल दीजिए और अच्छे तरह से घोल के इसे पी लीजिए। हाँ, इसमें तुलसी का उपयोग नहीं करना है। कई लोग तुलसी पत्ता दूध के साथ डाल को उपयोग करते हैं चाय में, यह स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होती है। यह अर्जुन की छाल हमें आसानी से उपलब्ध हो जाती है। अगर आप पहचान कर सकते हैं तो इसमें चित्र जो इमेज है इसमें इसका फल भी दिख रहा है, पेड़ में किस तरह के फल होते हैं और ये छाल है और इसका पाउडर भी है। यह आसानी से आपको यह अर्जुन की छाल पंसारी यहाँ मिल जाएगी सत्तर से अस्सी रुपये किलो में, बहुत ही सस्ती है यह। या फिर सीधे आप मार्केट से इसका पाउडर भी मिल जाता है, आप सीधे पाउडर भी ले सकते हो। इसका हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है। सबसे अधिक जितने भी हृदय संबंधित औषधि बनती है उसमें इस अर्जुन के छाल का उपयोग लगभग किया ही जाता है। और ऊपर वाले ने ये अर्जुन के पेड़ हमारे भारत देश में बहुत ही अधिक मात्रा में उपलब्ध हैं। इस अर्जुन के पेड़ अगर आपके पास जगह है तो इस अर्जुन का पेड़ अपने बाग बगीचे या घर के आसपास ज़रूर लगाइए, जिससे आने वाली पीढ़ियों को यह इसका उपयोग लाभ मिल सके। हम जो सुबह ठंड के समय में चाय पीते हैं, यह चाय हमारी रक्त की अम्लता को बढ़ाता है और जब रक्त की अम्लता बढ़ती है तभी हार्ट अटैक आता है, पैरालिसिस मारता मारता है। इसलिए भाइयों बहनों, इस चाय का उपयोग बंद करिए। यह हमारे जीवन के लिए बहुत ही हानिकारक है। ये नशा की तरह हो जाता है। चाय की जगह इस अर्जुन के छाल का काढ़ा का उपयोग करिए और सभी को इसको शेयर करिए, जिससे यह जानकारी सभी लोगों तक पहुँच सके। जय हिंद, जय भारत।